घर के बस बेसिक से मसालों से बनाएंगे आज इतनी लाजवाब भिंडी की सब्ज़ी ना कि खा लिया तो उंगलियां चाटते रह जाएंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ना दही की ज़रूरत है, ना फ्रेश क्रीम की ज़रूरत है, ना किसी भी स्पेशल मसाले की ज़रूरत है। बस बनाने का तरीका जो है थोड़ा सा अलग होगा। नमस्कार, मैं अंकिता और आप सबका स्वागत है आपके अपने Masti Bhari duniya food channel में। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले तो हमने भिंडी ले लेनी है और भिंडी के जो आगे और पीछे के किनारे है उसे कट कर लेने हैं हमको। अब इसके बाद क्या करना है, इनके इतने बड़े बड़े, जैसे कि देखिए ज़्यादा छोटे टुकड़े नहीं करने हैं आपको, इतने बड़े बड़े टुकड़े करने हैं जो मैंने आपको दिखाया आपको। तो एक बड़ी भिंडी है तो उसमें तीन टुकड़े कर लीजिए, छोटी है तो उसमें दो टुकड़े कर लीजिए, ठीक है। इसी तरीके से आपने सारी भिंडियों को कट कर लेना है। आप लोग अगर हमारी वीडियो में नए हैं तो आपसे निवेदन है कि प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी कोई मैं वीडियोस अपलोड करूँ ना तो नोटिफिकेशन तो आप तक पहुँचनी ही चाहिए। तो देखिए सारी भिंडियाँ हमारी कट चुकी है, एकदम ताज़ी ताज़ी भिंडी थी। तो ताज़ी भिंडी से ज़्यादातर अगर आप बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। तो यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे और दो टमाटर लिए थे। तो एक टमाटर को मैंने इसमें कट करके डाल दिया और एक टमाटर मैंने रफली ऐसे बड़े-बड़े पीसेस में कट किए। प्याज के ऊपर के छिलके हटा लिए मैंने दो प्याज के, और जो बचे हुए प्याज थे उसको मैंने इस तरीके से ले लिया है। हरी मिर्च ले ली, दस बारह लहसुन की कलियाँ ले ली और धनिया की पत्ती का डंठल ले लिया है। तो इन सारी चीज़ों को हम मिक्सर में डालेंगे और इनको पीस लेंगे। और जो बड़े-बड़े स्लाइसेस किए थे ना हमने प्याज के और टमाटर के, उसको हम रखेंगे, वो बाद में हमारे काम आएगा। तो इसे हम पहले पेस्ट बना लेते हैं इसका। बहुत सिंपल तरीका है, बड़ा tasty लगेगा, एक बार आप बना कर देखिए इसको। तो मसाला हमारा तैयार हो गया है। तो अब हम क्या करते हैं ना, गैस पे हमने रखी कढ़ाई, कढ़ाई में हम सरसों का तेल डालेंगे। सरसों के तेल में ही सब्जियों का जो स्वाद होता है वो ज़्यादातर निखर के आता है। तो यहाँ तेल जैसे ही गर्म हो जाए आपका, तो भिंडी को आपको इसमें फ्राई कर लेना है। तो अगर भिंडी लसलसी हो गई है, जैसे कि मैंने धो के, फिर भी धो के अच्छी तरीके से पोंछ के फिर मैंने इसको किया, फिर भी क्या हुआ, कभी कभार रह जाता है ना कि भिंडी अगर एक आध भिंडी गीली रह जाती है ना तो लसलसापन आ जाता है। तो आपको करना क्या है, इसमें परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इसमें थोड़ी सी हल्दी डाल दीजिए। इससे क्या होगा, हल्दी से ना सब्ज़ी का कलर जो है वो भी हरा का हरा ही रहेगा और जो इसका लसलसापन होता है ना वो ख़त्म हो जाएगा। तो ये देखिए भिंडी हमारी अच्छी तरीके से फ्राई हो चुकी है और आप देख सकते हैं कि इसका लसलसापन बिल्कुल ख़त्म हो चुका है और जो ये कलर है वो कलर एकदम बरकरार रहता है, ग्रीन कलर। अब थोड़ा सा तेल और डालेंगे और उसमें हम ना ये प्याज को ना थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। बस हल्का सा फ्राई करना है आपको, बस एक मिनट तक इसको फ्राई करना है। तेल खूब ज़्यादा हॉट ऑयल होना चाहिए, उसमें एक मिनट तक इसको फ्राई करिए। हल्का सा आपको लगे कि ये ट्रांसपेरेंट सा हो गया है तो फटाफट से इसको निकाल दीजिए। ये जो सब्ज़ी बनाने का तरीका है आसान भी है और बहुत ज़्यादा tasty है। रेस्टोरेंट ढाबे को टक्कर देगा ये सब्ज़ी, और वो भी बिना किसी स्पेशल मसाले के, बिना किसी स्पेशल इंग्रेडिएंट्स के। तो यहाँ पे बचे हुए तेल में हमने मेथी का तड़का लगा दिया है। इसके बाद हमने जो टमाटर और प्याज वगैरह को पीस के रखा था ना, उसे डाल देंगे यहाँ पे। इसको डालने के बाद इसको बस एक से डेढ़ मिनट तक इसको भी थोड़ा सा भुनेंगे हम। भुनने के बाद हम थोड़ा सा मसाला इसमें ऐड करते थे, जिससे मैंने आधी छोटी चम्मच यहाँ पे धनिया पाउडर ऐड कर दिया, आधी छोटी चम्मच ही हमने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च ऐड की क्योंकि हरी मिर्च मैंने इस्तेमाल की थी।
आधी छोटी चम्मच हमने यहाँ पे आमचूर पाउडर इस्तेमाल किया है और हल्दी डाल दिया मैंने आधी छोटी चम्मच। इसके बाद हमको मसाले, एक मसाले मैं और डालूँगी, वो बाद में डालूँगी, बाकी मसाले अब कुछ भी डालने की आपको ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। इसको अच्छी तरीके से तेल छोड़ने तक आपको इसको भुनना है। जैसे ये तेल छोड़ दे तो जो टमाटर प्याज आपने फ्राई करके रखा था वो डाल दीजिए, भिंडी को आप एक साथ डाल दीजिए और इसको दो से तीन मिनट तक और भुनिए। अभी पानी आपको इसमें बिल्कुल ऐड नहीं करना है, दो से तीन मिनट तक आपको इसको और भुनना है। अगर आप सूखी रखना चाहते हो तो बस हल्का सा पानी डाल के इसको पका लो, क्योंकि भिंडी थोड़ी सी अभी कच्ची है तो वो उसे कुक होने में समय लगेगा। तो यहाँ दो से तीन मिनट हो चुके थे, उसके बाद मैंने इस पर कसूरी मेथी क्रश कर दी। अब हम डालेंगे इसमें एक आधी चम्मच के करीब में हमने इसमें यहाँ पे गरम मसाला डाल दिया है। अब हम इसमें कोई मसाला नहीं ऐड करने वाले, कुछ नहीं ऐड करेंगे, टेस्ट के अकॉर्डिंग बस नमक डाल दीजिए आप। और इसको क्या करिए, थोड़ा सा और चला दीजिए अच्छी तरीके से ताकि मसाला एक दूसरे में मिक्स हो जाए, नमक भी मिक्स हो जाए। और थोड़ी देर बाद, आधे मिनट बाद आप इसको क्या करिए, इसमें अपने अकॉर्डिंग जितना आपको ग्रेवी चाहिए, अगर ग्रेवी वाली बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा पानी ऐड करिए, और ग्रेवी नहीं चाहते हैं, थोड़ी सूखी लटपट सी चाहते हैं सब्ज़ी, तो थोड़ी कम पानी डालिए इसमें। तो यहाँ देखिए मैंने पहले थोड़ी सी पानी ऐड करी, इसके बाद मैं थोड़ा सा पानी और ऐड करूँगी इसमें, ताकि जो है भिंडी हमारी अच्छी तरीके से पक जाए। तो मैंने बस इतना ही पानी इस्तेमाल किया है। ढक के इसे दो से तीन मिनट तक हम पकाएंगे। और ये देखिए कितना प्यारा सा कलर हमारी सब्ज़ी का आ गया है और इतना बढ़िया खुशबू था इसका ना कि फिर पूछिए ही मत। रोटी के साथ खाइए, पराठे के साथ खाइए, दाल चावल के साथ, कुलचे के साथ, मैं तो क्या तो मैं तो किसी भी चीज़ के साथ खाओ आप ना, ये बड़ा ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है, ठीक है। तो हमारी ये भिंडी की मज़ेदार सी सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। अगर आपको हमारी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत कर भूलिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूँ तो नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो ये रेसिपी ज़रूर ज़रूर ट्राई करिएगा आप।